धन्यवाद डॉक्टर साहब। और ये राम कथा कविता में अद्भुत कार्यक्रम आज Doordarshan के माध्यम से पहुंच रहा है। साथियों, राम भारत में नहीं तो दुनिया में एक वैश्विक चरित्र है। दुनिया का सबसे बड़ा मुस्लिम कंट्री इंडोनेशिया, और जितनी रामलीलाएं भारत में नहीं होती उससे ज्यादा रामलीलाएं इंडोनेशिया में होती।
वाह।
पत्रकारों ने पूछा, तुम तो मुसलमान हो, तुम रामलीला क्यों करते हो? उत्तर मिला, हमने धर्म बदला है, पुरखे नहीं बदले।
वाह।
तब मैं कविता आप लोगों को सुनाता हूं, और कविता की भूमिका में केवल एक पंक्ति, राम वन गए तो बन गए।
तो बन गए। वाह, क्या बात है।
मात पिता की आज्ञा का तो केवल एक बहाना था, मात पिता की आज्ञा का तो केवल एक बहाना था, मातृभूमि की रक्षा करने प्रभु को वन में जाना था।
वाह। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
तो किसने गंगा तट पर जाकर केवट का सम्मान किया? आरक्षण में भारत को जलते देखा हम लोगों ने। राम का आरक्षण क्या था मैं बताता हूं।
स्वागत है।
किसने गंगा तट पर जाकर केवट का सम्मान किया? ओ निषाद को किसने अपनी मैत्री का वरदान दिया? गिद्धराज को प्रेम प्यार से किसने गले लगाया था? भिलनी के बेरों को किसने भक्ति भाव से खाया था? वनवासी और दलित जनों पर अपना प्यार लुटाना था। माता पिता की आज्ञा का तो केवल एक बहाना।
केवल एक बहाना था। बहुत अच्छा है।
हनुमान जी की बड़ी पूजा करते हैं भारत के लोग। भारत में हनुमान जी के मंदिर इतने हैं जितने के राम जी के भी नहीं है। राम के भक्त हनुमान, कृष्ण के भक्त अर्जुन। अर्जुन के मंदिर क्यों नहीं बने? सामने ठाकुर खड़े हैं, अर्जुन पहचान ही नहीं रहा। लेकिन हनुमान जी को पहले दिन ही पता है सामने ठाकुर हैं।
वाह।
हनुमान जी का मतलब है सूचना मिली, सोचना बंद।
वाह।
पंक्तियां सुनना। बलशाली वानर जाति तो पर्वत पर ही रह जाती, बाली के अत्याचारों को शायद चुप ही सह जाती।
वाह।
प्रभु ने मित्र बनाए वानर, जंगल पर्वत जोड़ दिए, जाति और भाषा के बंधन पल भर में ही तोड़ दिए। जन जन भारत का जुड़ जाए प्रभु ने मन में ठाना था, और माता पिता की आज्ञा का तो केवल एक बहाना।
केवल एक बहाना।
और दोस्तों, अगर प्यार करना है तुमको राम सिया सा प्यार करो।
वाह।
कहते हैं ताजमहल मोहब्बत की निशानी है, पर ताजमहल से पहले राम सेतु मोहब्बत की निशानी है। हमारे प्रभु राम ने सीता जी की याद में समुद्र के सीने पर पुल बना दिया, यह मोहब्बत की निशानी।
क्या बात है, वाह।
अगर प्यार करना है तुमको राम सिया सा प्यार करो, वनवासी हो गई पिया संग सीता सा व्यवहार करो। और जंगल जंगल राम भटकते सीता को किसने देखा? अश्रुधार नैनों से बरसे विधि का ये कैसा लेखा? राम सिया का जीवन ही तो प्यार भरा नजराना था। माता पिता की आज्ञा का तो केवल एक बहाना।
केवल एक बहाना था। बहुत अच्छे।
लंबी कविता है, आखिरी का बंद सुनाता हूं।
स्वागत है।
कवियों का प्रिय रहा है राम काव्य। वाल्मीकि रत्नाकर होते रामायण ना कह पाते।
बहुत अच्छे।
तुलसी पत्नी भक्ति में ही जीवन यापन कर जाते। रामानंद ना सागर होते।
हाँ।
Doordarshan ने दोबारा से दिखाया, रामायण उतना ही लोकप्रिय फिर हो गया।
विश्व में नंबर वन टीआरपी।
विश्व में नंबर वन टीआरपी में। तब बोलना चाहता हूं, वाल्मीकि रत्नाकर होते रामायण ना कह पाते। तुलसी पत्नी भक्ति में ही जीवन यापन कर जाते। रामानंद ना सागर होते, राम कथा ना दिखलाते। कलयुग में त्रेता झांकी के दर्शन कभी ना हो पाते। तो कवियों की, इन सब कवियों को समर्पित करता हूं।
हम्म।
तो कवियों की वाणी को प्रभु ने धरती पर गुंजाना था।
ना ना था, वाह।
माता पिता की आज्ञा का तो केवल एक बहाना था।
मैं कहा तो केवल एक बहाना था।
माता पिता।